हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ, देखना चाहोगे? फ्रेंड्स, आज आपको मेरे स्किन पे कुछ अलग ही ग्लो दिख रहा होगा और मेरे जो भी थोड़े बहुत दाग धब्बे थे वो बिल्कुल फेड आउट हो गए हैं। सात से आठ दिनों से फ्रेंड्स मैं बहुत ही ज़्यादा सर्च कर रही थी, क्योंकि आपकी क्यूरीज आ रही थी कि अपने फेस के Hyper Pigmentation को, मेलाज्मा को, या फिर आपके फेस पे कोई डार्क स्पॉट्स के निशान रह गए हैं उसे कैसे रिड्यूस करना है ये मुझे बता दो। तो आज ये सर्च कंप्लीट हुई है। मेरे फेस पे एक बहुत ही छोटा सा माइल्ड एक्नी का जो निशान होता है वो था, और सात दिनों तक मैंने इस इंग्रेडिएंट को लगातार ट्राई किया है और आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो, मैंने उस दाग को बहुत ही इजीली फेड आउट कर दिया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे वो वाला मार्क्स थे और इस मार्क्स के लिए मैंने बहुत जी जान लगा दी और आप लोगों के लिए भी मैंने इससे पहले एक वीडियो लाया था, उस पर आप लोग बोले थे कि मुझे कुछ ऐसा बताओ जो कि मेरे मार्क्स को, Hyper Pigmentation को, मेलाज्मा को, प्रॉब्लम को बहुत ईजिली सॉर्ट आउट कर दे। तो वीडियो को स्टार्ट करती हूँ और वो वाला इंग्रेडिएंट आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। लेकिन अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके Bell icon को प्रेस कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। इंग्रेडिएंट को रिवील करूँ उससे पहले आपको एक बात जानना जरूरी है कि आपको आखिर Hyper Pigmentation होता कैसे है। Hyper Pigmentation सिर्फ और सिर्फ आपकी खुद की लापरवाही की वजह से आपके फेस पर आ जाते हैं और ये आपके सिर्फ और सिर्फ फेस पर ही नहीं, आपके बॉडी के किसी भी पार्ट पे आ सकते हैं। तो लापरवाही मतलब खुद ही आप कुछ ऐसी गलतियां कर बैठते हो जिसकी वजह से आपकी स्किन डल, ड्राई और उस पर रफ हो जाती है, डार्क हो जाती है और उस पर Hyper Pigmentation की प्रॉब्लम आ जाती है। तो जो कुछ रीज़न है वो मैं आपको बता देती हूँ ताकि उसे आप सुधार लो टाइम रहते ही, ताकि अगर आपके जो Hyper Pigmentation अगर मान लो कि अभी डार्क स्पॉट्स के रूप में ही है तो वो आगे ना बढ़े, और अगर आपकी बहुत ही बड़े वाली समस्या हो गई है Hyper Pigmentation की तो वो भी समस्या से आप इजीली फाइट आउट कर सको। ठीक है, तो सबसे पहली बात कि जब भी आप बाहर जाओ तो प्लीज सनस्क्रीन अप्लाई करके जाओ। एटलीस्ट आपके फेस पर तीस से कम की सनस्क्रीन अप्लाई होनी बहुत ज़रूरी है, सबसे पहली बात। और दूसरी बात, जब भी आप घर से बाहर निकलो तो आप अपने बॉडी को इतना अच्छे से कवर कर लो कि एक भी सूरज की रोशनी आपके स्किन के कांटेक्ट में ना आए, क्योंकि फ्रेंड्स जो Hyper Pigmentation की प्रॉब्लम है वो ज़्यादा करके सन रेज के ही वजह से होती है। और जो तीसरी होती है वो अगर आपकी बॉडी बहुत ही ज़्यादा हार्मोनल चेंजेज हो रहे हैं या फिर आपको कोई अंदर की गंभीर बीमारी है उसकी वजह से भी आपके फेस पे बहुत भयानक Hyper Pigmentation झाइयां की प्रॉब्लम हो सकती है।
फ्रेंड्स, एक और बहुत बड़ा रीज़न है कि स्किन लाइटनिंग के पीछे हम लोग इतना भागते हैं, इतना ज़्यादा भागते हैं और उसके लिए हम लोग क्या करना स्टार्ट कर देते हैं, पिल्स खाना स्टार्ट कर देते हैं या फिर कोई ऐसा क्रीम जो कि हमारे स्किन को लाइटन कर दे। तो इन सारे क्रीम से प्लीज़ आप दूर रहें, क्योंकि ये आपके स्किन टोन को बिल्कुल भी नहीं निखारेगी। जो आपका स्किन टोन है वैसा ही रहेगा। सिर्फ और सिर्फ आप नेचुरल इंग्रेडिएंट से ही धीरे धीरे करके अपनी स्किन को लाइटन कर सकते हो। और जो आपका लाइफस्टाइल है सिर्फ और सिर्फ वही डिपेंड करती है कि आपका स्किन का टेक्सचर कैसा होगा, आपकी स्किन की क्वालिटी कैसी होगी। तो कृपया करके मैं आप लोगों से अनुरोध करती हूँ कि स्किन लाइटनिंग के पीछे ना भागे, अपने स्किन को टेक्सचर को इन्हेंस करें। उसी में आपकी जो भी प्रॉब्लम है, पिंपल्स, Hyper Pigmentation, Melasma, ये सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाती है। तो ये सारे कुछ कॉजेज थे जिसे कि आपको बहुत ही सीरियस लेना है। अब हम लोग मूव ऑन करते हैं कि हम अपने स्किन को नेचुरली किस किस स्टेप को फॉलो करके बहुत ही ईजिली Hyper Pigmentation को जड़ से हटा सकते हैं। जड़ से मतलब बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं, ये मेरी गारंटी है। तो सबसे पहला स्टेप है, उसके लिए आपको क्या करना है कि
थोड़ा सा अपने हाथों में लेना है एलोवेरा जेल। अगर आपके पास नेचुरल एलोवेरा जेल है आप वो यूज कर सकते हैं, या फिर आप मार्केट वाला एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप अपने फेस पे एलोवेरा जेल से दो से तीन मिनट मसाज कर लेते हो तो आपकी जो फेस की पोर्स है जो ओपन हो गई है वो श्रिंक होगी, प्लस आपकी जो भी pigmentation की प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे फेड आउट होने लगेगी अगर आप उसे रेगुलरली यूज करते हो तो। उसके बाद दस मिनट के लिए इसे आपको ड्राई कर लेना है।
ये तो आपने कर ली कि आपको फर्स्ट स्टेप में क्या करना है, लेकिन आपको अब सेकंड स्टेप की ओर मूव करना है, जिसमें क्या होगा कि आपकी स्किन की जो भी प्रॉब्लम है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। कहते हैं ना कि अगर कोई चुंबक है और उसे कोई खींचता है, उस तरीके से आपके फेस की जो छाई है वो खिंच जाएगी, बहुत ही ईजिली ख़त्म हो जाएगी।
तो इसके लिए आपको लेना है मसूर की दाल। इसे आप ग्राइंडर में अच्छे तरीके से बिल्कुल पाउडरी फॉर्म में पीस लीजिए। उसके बाद आपको क्लीन कंटेनर में इसका दो चम्मच लेना है। अगर आप इससे कम बनाना चाहते हो तो कम ले लेना। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो चम्मच दूध। ये बिल्कुल फ्रीज़ में रखा हुआ दूध है, उसे मैंने डायरेक्ट निकाल के यूज़ कर लिया है। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच rose water.
Friends, rose water डालना कंपलसरी है क्योंकि ये आपकी स्किन को फर्म करने के लिए बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है। Then इसमें आपको एक चम्मच डालना है टोमेटो जूस और इसे मिक्स करके अपने फेस पे अच्छे तरीके से अप्लाई कर लेना है।
अप्लाई हो जाए उसके बाद कम से कम आप इसे पंद्रह मिनट अपने फेस पे ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए और नॉर्मल वाटर से अपने फेस को अच्छी तरीके से वॉश करके अपने फेस को मॉइस्चराइज कर लीजिए।
लेकिन आपको सिर्फ फ्रेंड्स क्या करना है कि इसे रेगुलर ट्राई करना है। कम से कम आप इसे सप्ताह में तीन से चार दिन तो ट्राई करना ही करना। अगर आपके पास टाइम है आप बहुत ही ज़्यादा चाह रहे हो कि आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम दूर हो जाए तो आप इसे डेली ट्राई करना, ये मेरी रिक्वेस्ट है, क्योंकि अगर आप ये काम करोगे तो आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी। और जो आप बहुत सारे कॉस्मेटिक के पीछे भागते हो, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटी प्रोडक्ट के पीछे भागते हो, वो सारी चीज़ें खत्म हो जाएगी। तो I hope guys कि आपको ये वाला वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। तो मिलती हूँ आप लोगों के साथ एक और नए बेहतरीन एपिसोड में। तब तक खुद से प्यार करिए, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching video. Till then bye bye.